उत्तरकाशी में बैराज से सटी आरसीसी की रिंग वॉल को तोड़ने का काम तेजी से चल रहा है। उत्तराखंड जल विद्युत निगम ने aps company को इसका जिम्मा सौंपा है, लेकिन 31 मीटर लंबी और 34 मीटर ऊंचाई की इस दीवार को तोड़ने से कंपन उत्पन्न हो रहा है, जो कि बैराज के लिए खतरे की घंटी हो सकती है।
ये जो मनियारी वाली जल विद्युत परियोजना का जो द्वितीय चरण है, ये 304 मेगावाट का है और जोशियाड़ा में इसका जलाशय है और बांध है। तो बांध के साथ जो रिंग वाल है या हम कहेंगे इसको कि जो प्रोटेक्शन दीवार है उसमें कहीं से हल्की सी दरार आई थी, तो उसमें एक अभी जल विद्युत निगम ने एक सत्रह करोड़ का टेंडर किया है इसको डिसमेंटल करके नई दीवार लगाने का। लेकिन उस दीवार को जिस ढंग से, क्योंकि आरसीसी की दीवार है, बहुत मजबूत दीवार है, जिस ढंग से उसको तोड़ा जा रहा है उससे बांध को भी खतरा उत्पन्न हो रहा है। और पिछले करीबन 20 दिन से हम देख रहे हैं कि बड़ी जेसीबी से और हैमर के थ्रू उस दीवार पे अटैक किया जा रहा है, उसको तोड़ा जा रहा है। उससे पूरा जो बांध की जो दीवार है, जो बांध का स्ट्रक्चर है, उसमें भी कंपन आ रही है और उसमें भी मुझे लगता है भविष्य में क्रैक्स डेवलप हो सकते हैं और बांध को बहुत बड़ा खतरा उत्पन्न हो सकता है। तो जल विद्युत निगम को चाहिए था कि तकनीकी रूप से और एक्सपर्टों की निगरानी में इस जो पुरानी जो दीवार है उसको हटाया जाना चाहिए था और बहुत स्लोली इसको हटाया जाना चाहिए था। इस तरह का जो ताकत से, हैमर से और जेसीबी मशीन से इसको तोड़ा जा रहा है, ये बिल्कुल जलाशय के लिए, बांध के लिए बहुत बड़ा खतरा है। ये मुझे लगता है कि जल विद्युत निगम इसमें अनदेखी कर रहा है।
हालांकि विभागीय अधिकारी कार्य के दौरान सावधानी बरतने की बात कह रहे हैं और साथ ही बैराज पर किसी तरह के खतरे के न होने का दावा कर रहे हैं।
इसमें अभी दो टेक्निक यूज की जा रही है। एक तो जो है हैमर द्वारा जो है डिसमेंटल किया जा रहा है, दूसरा डायमंड वायर द्वारा जो है कटिंग का कार्य चल रहा है। और जो टेक्नोलॉजी है, दो जो हमारे एग्रीमेंट में है, दोनों टेक्नोलॉजी जो है डिसमेंटल एंड जो है डायमंड वायर कटिंग से जो है काम किया जा रहा है। एक्चुअल क्या है कि जो पियर्स साइड में है, हम डायमंड कटर का यूज कर रहे हैं और डिसमेंटल उसके पीछे कर रहे हैं, इसलिए वाइब्रेशन का कोई सवाल नहीं होता। नहीं, जिम्मेदार तो इसमें यह है कि जब हम सेफ लेवल तक इसका मतलब जो है दीवार बना लेंगे तो खतरे की कोई संभावना ही नहीं है।
लगातार महसूस हो रहे कंपन से लोगों को अपने घर की दीवारों पर दरार आने का डर सता रहा है। फिलहाल निगम के कर्मचारी तकनीकी विशेषज्ञ समिति के पाले में गेंद डालकर अपनी जिम्मेदारी से बचते दिखाई दे रहे हैं। उत्तरकाशी से आशीष मिश्रा की रिपोर्ट, पंजाब केसरी टीवी।